हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम आपको शिवलिंग का निर्माण करना बताएंगे कि किस प्रकार से आपको शिवलिंग का निर्माण करना चाहिए। महाशिवरात्रि हो या मास शिवरात्रि हो अथवा आप नित्य सोमवार का व्रत कर रहे हो, इसके अलावा सावन का महीना हो या तीज त्योहार हो अथवा हरितालिका तीज हो जिसको हम तीजा भी कहते हैं, अथवा भगवान से संबंधित किसी भी प्रकार का व्रत त्योहार हो, उसमें आपको पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना चाहिए। जो भी मनुष्य पार्थिव शिवलिंग के पास बैठकर महादेव का तीन बार जाप करता है तो भगवान शिव उसके सभी अपराधों को क्षमा कर देते हैं। तो हम यहाँ पे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये मिट्टी हमने फुला ली है। मिट्टी हमने काली मिट्टी ली है। आप मिट्टी तीन प्रकार की ले सकते हैं, काली, पीली या बाम्बी वाली मिट्टी। बाम्बी वाली मिट्टी वह होती है जिसमें सर्प रहते हैं। यहाँ पे हम शिवलिंग, पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कर रहे हैं। यही पहले काली मिट्टी को लेके उसे छोटे-छोटे टुकड़े में करके उसे फुला लेना है, फिर उसे चिकना करके फिर शिवलिंग का पार्थिव निर्माण करना है। यहाँ पे देखिए, परिवार सहित हमने शिवलिंग का निर्माण किया है तथा हरितालिका तीज की हमने सारी तैयारियां कर ली है। ये हमारे पंडित जी हमें पूजा करवाने आए हैं, तो ये हम सारी तैयारियां हमने कर ली है। क्या-क्या चढ़ेगा, क्या-क्या लगेगा। माता पार्वती के लिए भी हमने श्रृंगार वगैरह, फूल पत्र, बेल पत्र, जो भी जो भी पूजा की सामग्री है वह हम सब यहाँ पे रख दिए हैं। और देखिए, ये हमने फूल वगैरह और ये बेलपत्र वगैरह और पुष्प ये सब भगवान को चढ़ाए हैं। ये भगवान को सब अर्पित किए हैं। नवग्रह की स्थापना की है, इसमें नवग्रह बनाना है, कलश स्थापना की है आदि सब सब हम इस पूजा में विधि विधान से पूर्ण किया है। सो और अगला वीडियो हम फ्रेंड लाने वाले हैं पूरी हरितालिका तीज के वीडियो का। सो फ्रेंड्स, यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब।